नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में सुपर टेट एग्जाम के लिए शिक्षण कौशल से संबंधित कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। यहाँ पर आपको 25 प्रश्न देखने को मिलेगा। 25 में आपका कितना स्कोर सही होता है आप सभी लोग लास्ट में comment करके बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, आप सभी लोग इसका आंसर बताइए। प्रश्न है दोस्तों, बोलना किस प्रकार की क्रिया है? आपको यहाँ पर बताना है बोलना किस प्रकार की क्रिया है। ऑप्शन आपके सामने है, ऐच्छिक क्रिया है या अनैच्छिक क्रिया है या ऐच्छिक एवं अनैच्छिक दोनों है या उपयुक्त में से कोई नहीं है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, आप तभी बोलते हैं जब आपको बोलने की इच्छा होती है। आप तभी बोलते हैं जब आपकी बोलने की इच्छा होती है। इसलिए दोस्तों बोलना क्या होता है, एक ऐच्छिक क्रिया होता है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। बोलना एक ऐच्छिक क्रिया होता है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। यहाँ पर जितने भी प्रश्न है सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, भाषा का मानक रूप निम्न में से क्या है? भाषा का मानक रूप निम्न में से क्या है आपको बताना है। ऑप्शन है भाषा में ध्वनियों का शुद्ध उच्चारण करना या फिर अपनी भाषा और जिस भाषा को वे सीख रहे हैं उनमें समान ध्वनियों के बीच अंतर करना आना चाहिए, या सीखी जाने वाली भाषा की ध्वनियों तथा अनुतान पर अपनी भाषा की ध्वनियों तथा अनुतान का प्रभाव नहीं पड़ने देना चाहिए, या उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, भाषा के मानक रूप के अंतर्गत भाषा में ध्वनियों का शुद्ध उच्चारण आता है और साथ में अपनी भाषा और जिस भाषा को वे सीख रहे हैं उनमें समान ध्वनियों के बीच अंतर करना आना चाहिए। ये दोस्तों भाषा के मानक रूप के अंतर्गत आते हैं। साथ में सीखी जाने वाली भाषा की ध्वनियों तथा अनुतान पर अपनी भाषा की ध्वनियों तथा अनुतान का प्रभाव नहीं पड़ने देना चाहिए। तो यहाँ पर जितने भी कथन लिखे गए हैं ए बी सी, ये सभी भाषा के मानक रूप के अंतर्गत आते हैं, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ठीक है, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। भाषा का मानक रूप बोलने के लिए शिक्षार्थियों को क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए? ऑप्शन आपके सामने है, आप सभी लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, शिक्षार्थियों को मानक रूप में बोलने के लिए भाषा की ध्वनियों का भली भांति उच्चारण करना चाहिए, उच्चारण में सावधानी बरतनी चाहिए और साथ में स्वयं की भाषा में तथा उनके द्वारा सीखी जाने वाली भाषा में समान ध्वनियों में अपेक्षित भेद करना चाहिए। ठीक है, और सीखी जा रही भाषा की ध्वनियों और अनुतान प्रतिमानों को अपनी भाषा की ध्वनियों और अनुतान प्रतिमानों के व्यवधान से बचाना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों उपयुक्त सभी यहाँ पर सही हो जाएगा, डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। भाषा अर्जन में पठन कौशल की क्या भूमिका है? यहाँ पर आपको बताना है भाषा अर्जन में पठन कौशल की क्या भूमिका है। पहला है पढ़ने की योग्यता होना आवश्यक है क्योंकि यह भाषा सीखने की एक विधि है। क्या यह सही है? बिल्कुल सही है। पढ़ने की योग्यता होना आवश्यक है क्योंकि यह भाषा सीखने की एक विधि है। दूसरा है इससे हम अधिक ज्ञान प्राप्त करने के योग्य बनते हैं। किससे? पठन कौशल से हम अधिक ज्ञान प्राप्त करने के योग्य बनते हैं और यह शिक्षार्थी के सर्वांगीण विकास में और समाज में अपना स्थान ग्रहण करने में उसकी सहायता करता है। इसलिए दोस्तों आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। यहाँ पर तीनों ए बी सी तीनों ऑप्शन यहाँ पर राइट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है पठन कौशल का क्या लाभ है? पठन कौशल का क्या लाभ है? हमारे अनुभवों को समृद्ध बनाता है या फिर हमारे सोचने और तर्क करने के ढंग को बेहतर बनाता है या जिज्ञासु मस्तिष्क के विकास को उद्दीप्त करता है या उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, पठन कौशल का लाभ यह होता है कि यह हमारे अनुभवों को समृद्ध बनाता है और साथ में हमारे सोचने और तर्क करने के ढंग को भी बेहतर बनाता है और जिज्ञासु मस्तिष्क के विकास को उद्दीप्त भी करता है। इसलिए आपका यहाँ पर उपर्युक्त सभी राइट हो जाएगा। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। ए बी सी तीनों विकल्प यहाँ पर राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। पढ़ने की योग्यता प्राप्त करने के लिए शिक्षार्थी को किसका ज्ञान होना आवश्यक है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए। पहला ऑप्शन है शिक्षार्थी वर्णमाला को पहचान सके, दूसरा है वर्णमाला की विभिन्न ध्वनियों में विभेद कर सके, तीसरा है प्रत्येक ध्वनि को संबंधित वर्ग से जोड़ सके या उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, पढ़ने की योग्यता प्राप्त करने के लिए यह आवश्यक है कि शिक्षार्थी वर्णमाला को पहचान सके, अर्थात वर्णों की आकृतियों और बनावट में अंतर कर सके और साथ ही वर्णमाला की विभिन्न ध्वनियों में विभेद भी कर सके, ठीक है, और प्रत्येक ध्वनि को संबंधित वर्ग से जोड़ सके। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। उपर्युक्त सभी पढ़ने की योग्यता प्राप्त करने के लिए शिक्षार्थी को उपर्युक्त सभी ज्ञान होना आवश्यक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। पठन प्रक्रिया के कितने चरण हैं? ऑप्शन है चार, छह, आठ, दस। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, पठन प्रक्रिया के कुल चार चरण हैं। कितने चरण हैं याद रखिएगा, कुल चार चरण हैं। कौन कौन? पहला श्रव्य बिंबों का निर्माण, श्रव्य बिंबों के साथ विचारों का संयोजन, अलग अलग विचारों का समूह बनाना और शब्दों का समूहीकरण। ये चार चरण हैं पठन प्रक्रिया के, ठीक है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, पठन प्रक्रिया में कितने प्रकार के पठन सम्मिलित हैं? यहाँ पर दोस्तों पठन रहेगा, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। पठन प्रक्रिया में कितने प्रकार के पठन सम्मिलित हैं? दो, चार, छह, आठ। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, पठन प्रक्रिया में दो प्रकार के पठन सम्मिलित हैं। कितने? दो प्रकार के पठन सम्मिलित हैं। कौन कौन? मुखर पठन और दूसरा है मौन पठन। इसे ध्यान रखिएगा, मुखर पठन और मौन पठन। प्रारंभिक स्तर पर दोस्तों पठन जो होता है वह मुखर होता है और तीसरी कक्षा के अंत में शिक्षार्थी को मौन पठन से परिचित कराया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, शिक्षा राज्य सरकारों और केंद्र दोनों का समवर्ती दायित्व है, यह किस संविधान संशोधन में अनुबंधित है? ऑप्शन आपके सामने है, आप सभी लोग इसका आंसर बताइए। बावनवें संविधान संशोधन द्वारा या बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा या बासठवें संविधान संशोधन द्वारा या बहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। यहां पर आपका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, बयालीसवें संविधान संशोधन में यह अनुबंधित है कि शिक्षा संघ और राज्य सरकारों दोनों का समवर्ती दायित्व है। बयालीसवें संविधान संशोधन में दोस्तों यह अनुबंधित है कि शिक्षा संघ और राज्य सरकार दोनों का समवर्ती दायित्व है, इसलिए बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों के शैक्षिक हित संरक्षण का प्रावधान निम्न में से किन अनुच्छेदों में किया गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप सभी लोग इसका आंसर बताइए। पूरा वीडियो आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। ये सभी प्रश्न आपके आगामी एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों के शैक्षिक हित संरक्षण का प्रावधान निम्न में से किन अनुच्छेदों में किया गया है? अनुच्छेद 19 और 20, अनुच्छेद 29 और 30, अनुच्छेद 22 और 23, अनुच्छेद 26 और 27। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों के शैक्षिक हितों के संरक्षण के लिए अनुच्छेद 29 और 30 के अधीन विशेष प्रावधान किए गए हैं। अनुच्छेद 29 और 30 के अधीन विशेष प्रावधान किए गए हैं, इसलिए आपका यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा भारत के किसी नागरिक को धर्म, जाति, लिंग, भाषा के आधार पर शैक्षिक संस्था में प्रवेश से वंचित नहीं किया जा सकता है? ऑप्शन है अनुच्छेद उनतीस दो, अनुच्छेद 27, अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 16। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतीस दो के तहत भारत के किसी भी नागरिक को धर्म, जाति, लिंग, भाषा के आधार पर शैक्षिक संस्था में प्रवेश से वंचित नहीं किया जा सकता है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है, अनुच्छेद 29। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मातृभाषा और हिंदी के संवर्धन का उल्लेख है? ऑप्शन आपके सामने है, आप सभी लोग इसका आंसर बताइए। ऑप्शन है अनुच्छेद 350 तथा अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, अनुच्छेद 260 तथा अनुच्छेद 360, अनुच्छेद 250 तथा अनुच्छेद दो उपर्युक्त में से कोई नहीं। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, भारत के संविधान में मातृभाषा और हिंदी के संवर्धन का उल्लेख अनुच्छेद 350 ए तथा अनुच्छेद 351 में किया गया है, ठीक है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए। भारतीय संविधान में किस संशोधन द्वारा अनुच्छेद 21 ए जोड़कर 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया? ऑप्शन आपके सामने है, आप सभी लोग इसका आंसर बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, संविधान के छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद 21 ए जोड़कर 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत 6 से 14 आयु वर्ग के बच्चों को शिक्षा दिलाना उनके अभिभावकों का कर्तव्य होगा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन है अनुच्छेद छियासी ए, अनुच्छेद छियानवे ए, अनुच्छेद इक्यावन ए, अनुच्छेद बयासी ए। इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत 6 से 14 आयु वर्ग के बच्चों को शिक्षा दिलाना उनके अभिभावकों का कर्तव्य होगा। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय की स्थापना कब हुई? राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय की स्थापना कब हुई? यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? वर्ष 1986, वर्ष 1987, वर्ष 1988 या वर्ष 1989। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ नवासी में भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा एक स्वायत्त संस्था के रूप में की गई। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय का मुख्य उद्देश्य क्या है? राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय का मुख्य उद्देश्य क्या है? ऑप्शन है विद्यालय स्तर पर सामान्य शिक्षा कार्यक्रमों के अवसर प्रदान करना, क्या यह इसका उद्देश्य है? तो बिल्कुल यह इसका उद्देश्य है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। दूसरा है जीवन समुन्नयन मॉड्यूलों के अवसर प्रदान करना, यह भी आपका राइट है। तीसरा है व्यावसायिक पाठ्यक्रमों द्वारा इच्छुक अध्येताओं को सतत और विकासात्मक शिक्षा के अवसर प्रदान करना, यह भी इसका मुख्य उद्देश्य है, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। उपर्युक्त सभी ए बी सी तीनों यहाँ पर आपका सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। विद्यालय स्तर पर केंद्र स्तरीय संस्था और संगठन है। विद्यालय स्तर पर केंद्र स्तरीय संस्था और संगठन कौन है? ऑप्शन आपके सामने है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड नई दिल्ली, केंद्रीय विद्यालय संगठन नई दिल्ली, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय नई दिल्ली या उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है?
देखिए दोस्तों, ये तीनों केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और केंद्रीय विद्यालय संगठन और राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय, ये तीनों विद्यालय स्तर पर केंद्र स्तरीय संस्था और संगठन है, इसलिए आपका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट है, उपर्युक्त सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। संघ शासित क्षेत्रों में विद्यालय शिक्षा के संचालन की जिम्मेदारी किसकी होती है? राज्य एवं केंद्र सरकार की, या संघ शासित क्षेत्रों की, या केंद्र सरकार की, या केंद्र एवं संघ शासित क्षेत्रों की? यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, संघ शासित क्षेत्रों में विद्यालय शिक्षा का संचालन करना केंद्र सरकार का दायित्व है। किसका दायित्व है? केंद्र सरकार का दायित्व है, इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद का क्या कार्य है? ऑप्शन है अनुसंधान एवं विस्तार, सेवा पूर्व तथा सेवाकालीन प्रशिक्षण कार्यक्रम की व्यवस्था करना, ज्ञान और सूचना का प्रसार, उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद जिसे एनसीईआरटी कहते हैं, इसका कार्य है अनुसंधान एवं विस्तार करना। अनुसंधान शिक्षा के क्षेत्र में अनुसंधान और विस्तार, साथ में सेवा पूर्व तथा सेवाकालीन प्रशिक्षण कार्यक्रम की व्यवस्था करना और ज्ञान और सूचना का प्रसार करना। इसलिए आपका यहाँ पर उपर्युक्त सभी डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। तीनों ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के कार्य हैं। ऑप्शन है माध्यमिक शिक्षा के लिए पाठ्य विवरण निर्धारित करना, परीक्षाओं का संचालन करना, विद्यालयों का संबद्धीकरण करना, उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के प्रमुख कार्यों में पहला है माध्यमिक शिक्षा के लिए पाठ्य विवरण निर्धारित करना तथा परीक्षाओं का संचालन करना और विद्यालयों का संबद्धीकरण करना है, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ये सभी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के कार्य के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, विद्यालयी कक्षा का प्रबंध करने वाले स्थानीय निकाय हैं। ऑप्शन है जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत। दूसरा ऑप्शन है ग्राम शिक्षा समिति और नगर पालिका। तीसरा है अध्यापक संघ और शिक्षा न्यास। चौथा है उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, विद्यालयी शिक्षा का प्रबंध करने वाले स्थानीय निकाय हैं जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत, और साथ में ग्राम शिक्षा समिति और नगर पालिका तथा अध्यापक संघ और शिक्षा न्यास। ये सभी दोस्तों विद्यालय कक्षा का प्रबंध करने वाले स्थानीय निकाय हैं, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है, उपर्युक्त सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। विद्यालयी शिक्षा के संदर्भ में स्थानीय निकायों का क्या कार्य है? ऑप्शन आपके सामने है, आप सभी लोग बताइए यहाँ पर राइट आंसर क्या है। पहला है शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार व अध्यापकों की नियुक्ति करना, क्या यह सही है? तो यह बिल्कुल राइट है दोस्तों। विद्यालय शिक्षा के संदर्भ में स्थानीय निकायों का प्रमुख कार्य है शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार व अध्यापकों की नियुक्ति करना। दूसरा है विद्यालय नीतियों का निरूपण व विद्यालय को वित्त व ढांचा प्रदान करना भी इसका प्रमुख कार्य है। तीसरा है विद्यालय के दिन प्रतिदिन के कार्य व्यवहारों की देख रेख करना भी इसका कार्य है, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। यहाँ पर तीनों कथन सही हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, विद्यार्थियों को किस कक्षा तक सामान्य शिक्षा दी जाती है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कक्षा पाँच, कक्षा आठ, कक्षा दस, कक्षा बारह। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, सामान्य शिक्षा कक्षा दस तक दी जाती है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। सामान्य शिक्षा कक्षा दस तक दी जाती है ताकि दोस्तों समाज में रहने के लिए आवश्यक सामान्य जागरूकता और अपेक्षित कौशल प्रदान किया जा सके बच्चों को। ठीक है, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, विद्यालय के संचालन प्रतिमान हैं। ऑप्शन है नौकरशाही प्रतिमान, विभागीय प्रतिमान, महाविद्यालय व लोकतांत्रिक प्रतिमान, उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, विद्यालय के संचालन प्रतिमान के अंतर्गत आपका नौकरशाही प्रतिमान, विभागीय प्रतिमान, महाविद्यालय व लोकतांत्रिक प्रतिमान तीनों आते हैं, इसलिए आपका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट है, उपर्युक्त सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, संगठनात्मक व्यवहार का मूल तत्व क्या है? संगठनात्मक व्यवहार का मूल तत्व क्या है? व्यक्ति, संरचना, प्रौद्योगिकी और बाह्य वातावरण या उपर्युक्त सभी। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, संगठनात्मक व्यवहार का मूल तत्व व्यक्ति, संरचना, प्रौद्योगिकी और बाह्य वातावरण है जिसमें संगठन कार्य करता है, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है, उपर्युक्त सभी। तो इस प्रकार से दोस्तों आज का यह वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।